अब हम 9th class के unit 5 का numerical 4 करने लगे हैं तो सबसे पहले जो हमें data given है वो हम लिखते हैं यहां पर gravitational acceleration की value हमें given है 1.62 meter per second square और radius of the moon हमें given है 1740 km हम लोग kilo का prefix यूज़ करके सबस्क्राइब यहां पर यूज़ करना है तो यह data लिखने के साथ हम लोगों ने universal constant of gravitation की value यहां पर यूज़ करना है capital G से इसको denote करते हैं 6.673 into 10 to raise power minus 11 newton meter square और kilogram square और kilogram square है अब mass of moon हमने find out करना है तो इसके लिए हम लोग formula लिखते हैं होगा g m divided by r square मैस of the moon capital M यहां पर हम find out करना चाहरे हैं तो नीचे जो r square है यह equality के दूसरी साइड पर जाके multiply हो जाएगा और capital G M के साथ multiply हो रहा है तो यह equality के दूसरी साइड पर जाके divide हो जाएगा denominator में चला जाएगा तो इसको मैं soft करके लिखता हूं तोड़ी rearranging है तो इदर हम लोग दिखते हैं तो r को हम उदले जाते हैं तो यह बनेगा g r square और capital G के साथ इसको हम divide कर देते हैं तो इसको हम थोड़ा सा और set करके लिख लेते हैं यह हमारे बास बनेगा m is equal to g r square over capital G next step हमारा calculation होता है तो calculation में हम लोग values जो हमारे पास given है वो put कर देते हैं तो capital M is equal to small g की value gravitational acceleration की value 1.62 है moon पर और moon का जो radius है वो 1740 x 10 to raise per 3 है और capital G की value 6.673 x 10 to raise per minus 11 यहां पर हम लिख रहे हैं अब इसको हम calculator की मदद से solve करते हैं तो यह हमारे पास आंजाय आ जाएगा calculation का यहां पर और का सुक्यर भी है इसी इसको आपने भूलना नहीं है तो calculation में दूरूर इसका ध्यान रखिएगा अपर वाले फेक्टर को separately calculator में solve करें और नीच वाले फेक्टर को separately यह आएगा 7.35 x 10 to raise per 22 kg यह आप calculation के लिए brackets भी इसमाल कर सकते हैं यह अच्छा फरीका है इसे calculation में मजीद गलती नहीं आती है यह हमारा answer है görev बार शेती है और शेवी आती है और अपर बाद सकते हैं सलवत बड़ में